हेलो फूडीज़, मैं Saba Firoz Shaikh and welcome to Saba's kitchen. मैं बना रही हूँ बहुत ही बेहतरीन पौष्टिक से भरपूर स्वाद से भरी मसालेदार डिलीशियस palak aloo ki sabzi. सच में ये इतनी टेस्टी बनती कि बच्चे जो सब्जी खाने में बहुत ज़्यादा नखरे दिखाते हैं वो भी इसे खाएंगे बड़ी ही चाव से, अगर आप palak aloo ki sabzi मेरे इस बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो। और कॉमन मसाले जो हमारे किचन में एवरी टाइम अवेलेबल होते हैं उन्हीं मसालों से हम इसे तैयार करेंगे। तो फिर चलिए बनाते हैं palak aloo ki sabzi. लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। palak aloo ki sabzi बनाने के लिए सबसे पहले पालक के पत्तों को खूब अच्छे से धोकर इस तरह से चॉप करके रख लें। मैंने पालक की तीन गड्डी ली है और जैसे कि आप देखें मैंने पालक के डंठलों को भी थोड़ा बहुत चॉप किया है, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटे वाले स्टैम्प नहीं लिए मैंने, जो पतले वाले स्टैम्प होते हैं पालक में उसे ही मैंने काटा है, क्योंकि पालक के स्टैम्प में भी बहुत ज़्यादा टेस्ट होता है पालक का। इसलिए मैं आपसे कहूँगी कि पालक में जो पतले वाले स्टैम्प होते हैं उसे आप पकाने में इस्तेमाल करें। और हाँ, ध्यान रहे पहले पालक के सभी पत्तों को खूब अच्छे से धो लें, उसके बाद ही चॉप करके पालक को साइड में रख लें, क्योंकि अगर आप पालक की सब्जी को चॉप करने के बाद वॉश करते हैं तो आप यूँ समझ लें पालक में जितना भी न्यूट्रिशंस होता है वो पानी में धुल जाएगा। और हम पालक के साथ आलू कंबाइन करके बना रहे हैं तो आलू को छील करके छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट कर रख लें। और मैंने तीन बड़े साइज वाले आलू को छील कर टुकड़ों में काटा है। यहाँ आलू की क्वांटिटी आप अपने खाने के हिसाब से सब्जी में कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो खैर ये तो हो गई हमारी प्रिपरेशन। अब बढ़ते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। अब कढ़ाई में डालें आधा कप करीब तेल। तेल को पहले गर्म कर लें और जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें फ्राई कर लेंगे आलू, जिसे हमने छील कर टुकड़ों में काट कर रखा था। और मैं आपको बता दूं आलू आप किसी भी प्रकार का ले सकते हैं, नया आलू, जूना आलू, बड़े साइज वाला आलू या फिर छोटे आकार वाला आलू, जैसा भी आलू हो कोई फर्क नहीं पड़ता, बस palak aloo ki sabzi बना रहे हो तो आलू होना चाहिए। तो तेल के गर्म होते ही गर्म तेल में हम फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर आलू, बीच बीच में कलछी से चलाते हुए, जब तक कि आलू का जो कलर है वो इस तरह से हल्का सा सुनहरा नहीं हो जाता। करीब पाँच से सात मिनट का ही समय लगता है आलू ऐसे सुनहरे होने के लिए। और पाँच से सात मिनट में इतना फ्राई होने पर आलू फिफ्टी परसेंट करीब पक जाते हैं और बाकी फिफ्टी परसेंट जो आलू में कच्चापन है जब हम इसे पालक के साथ पकाएंगे तब ये गल जाएंगे। वैसे तो हम आलू को डायरेक्ट पालक में बिना फ्राई किए भी पका सकते हैं, लेकिन आलू जल्दी गल जाते हैं पकाने पर। सब्जी को जब हम कलछी से चलाते हैं तो आलू नरम होने की वजह से टूट भी जाते हैं, इसलिए हम आलू को फ्राई कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि फ्राई करने पर इस पर जो लेयर बनती है वो आलू को सब्जी में टूटने से बचाती है। तो ये लीजिए करीब सात मिनट में ही आलू मेरे फ्राई हो गए। तो सभी आलू को मैंने बाउल में निकाल कर रख भी लिया। और जैसे कि आपने देखा आलू को मैंने छन्नी वाली कलछी की सहायता से निकाला, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो कढ़ाई में रह गया। आलू फ्राई करने के लिए मैंने आधा कप तेल लिया था और अब जो कढ़ाई में इतना तेल बचा हुआ है तो अब सब्जी पकाने के लिए हमें चाहिए पाँच या छः बड़े चम्मच तेल, इससे ज़्यादा तेल हमें नहीं चाहिए। तो इसलिए कढ़ाई में जितना एक्स्ट्रा ऑयल है उसे कम कर दें। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में केवल पाँच छः बड़े चम्मच तेल ही छोड़ा है। और आलू को फ्राई करने के बाद भी कढ़ाई में से तेल में से निकालने के बाद भी मैंने गैस फ्लेम को बंद नहीं किया, बल्कि मैंने गैस फ्लेम को कर दिया है धीमा। तो फ्लेम को लो ही रखें और फिर डालें हाफ टी स्पून ज़ीरा।
वन फोर टीस्पून हींग। जीरा और हींग को कुछ ही सेकंड्स के लिए फ्राई कर लें धीमी आंच पर। अब जैसे ही जीरा और हींग ब्राउन हो जाए तब डालें एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। ध्यान रहे लहसुन को हमें ब्राउन नहीं करना है, बस आधे मिनट के लिए इसे लगातार चम्मच से चलाते हुए फ्राई करें। और फिर डालें चार पांच हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। इसे भी हम फ्राई कर लेंगे आधे मिनट के लिए धीमी आंच पर। मैंने लिए तीन पालक की गड्डी, इसीलिए हरी मिर्ची भी मैंने मेरे खाने के हिसाब से डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्ची डालें जितना तीखा आप खाना पसंद करते हो। और मैं आपको बता दूं आगे इसमें हम लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे, इसलिए हरी मिर्ची आप सोच समझ कर ही डालें। अब हरी मिर्ची फ्राई होते ही ये मैं ऐड कर रही हूँ बारीक चॉप की हुई प्याज। मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है। तो अब प्याज को भी हम फ्राई करेंगे पाँच से सात मिनट के लिए धीमी आंच पर। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, बस प्याज जैसी इस तरह से नरम पड़ जाए तब हम ऐड कर लेंगे मसाले। और मसाले में मैं ऐड कर रही हूँ आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। ध्यान रखें हरी मिर्चें भी आपने डाली है तो उसी हिसाब से आप लाल मिर्च पाउडर ऐड करें। और फिर डालें एक टीस्पून धनिया पाउडर। अब इन मसालों के साथ ही डालें चॉप किए हुए टमाटर। टमाटर आप देखिए मैंने दो मीडियम साइज़ के बिल्कुल लाल फ्रेश टमाटर लिए हैं। अब चॉप किए हुए टमाटर हमने डाले हैं तो टमाटर के साथ ही हम डाल देंगे नमक, क्योंकि नमक से टमाटर गलने का जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा फास्ट हो जाता है। और मैंने ऐड किया है एक टीस्पून नमक, तो उतना नमक पालक आलू की सब्जी के साथ टेस्ट के अकॉर्डिंग बैलेंस भी हो जाएगा। तो अब इन सभी इंग्रेडिएंट को चम्मच से खूब अच्छे से मिला लें और फिर कढ़ाई को ढककर मसाला भुनने रख दें पाँच सात मिनट के लिए धीमी आंच पर। और मैं नॉन स्टिक कढ़ाई यूज़ नहीं कर रही हूँ, इसलिए इस बीच हम मसाले को एक बार चला भी लेंगे ताकि मसाला कढ़ाई के तले पर चिपके नहीं। तो लीजिए करीब सात मिनट हो गए और अब सात मिनट बाद आप मेरा ये मसाला देखें जो कि बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। मसाले में से तेल जो है आप देख सकते हैं बिल्कुल ही सेपरेट हो चुका है। अगर तेल मसाले में से इस तरह से सेपरेट हो जाए तो आप समझ जाएं कि आपका मसाला भी बहुत ही बढ़िया से भुन चुका है। और ये टमाटर भी आप देखिए जो कि पूरी तरह से सॉफ्ट हो गए। तो आप करना क्या है, मसाले को ऐसे चम्मच से थोड़ा सा मैश कर लें, खास करके टमाटर जो गल गए हैं उसे मैश करना है हमें। और फिर टमाटर को मैश करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे पालक। मैंने पालक की तीन गड्डी चॉप की है तो सारी की सारी चॉप की हुई पालक मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ। ये देखिए पालक से कढ़ाई मेरी अभी आपको पूरी भरी हुई दिख रही है, जो कि इसे हम तेज़ आंच पर जो जो पकाएंगे तो पालक की क्वांटिटी कम होती जाएगी। इस तरह से ये देखिए दो मिनट में ही पालक की सब्जी तेज़ आंच पर किस तरह से कम हो गई। ऐसा इसलिए क्योंकि पालक जो है बहुत ही वाटरी सब्जी होती है, इसी वजह से ये जल्दी ही झुलस जाती है और फिर पालक अपना जूस छोड़ देती है। तो बस अब पालक को मसाले में मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे फिफ्टी परसेंट फ्राई किए हुए आलू और अब आलू को भी पालक के साथ मिला लें। ये देखिए कढ़ाई के तले पर पालक से रिलीज हुआ पानी आप देख ही सकते हैं, लेकिन अभी इतना जूस काफ़ी नहीं है। जितना हम इसे गैस फ्लेम पर और पकाएंगे पालक अपना उतना ही जूस रिलीज करती जाएगी। और उसी पालक से रिलीज हुए पानी को हम जलाएंगे धीमी आंच पर। तो आलू मिलाने के बाद अभी हम कढ़ाई को ढककर सब्जी को पहले दस मिनट के लिए तेज़ आंच पर पकाएंगे और फिर दस मिनट के बाद सब्जी को हम पकाएंगे लो मीडियम फ्लेम पर। जब तक पालक का जितना रिलीज हुआ पानी है वो पूरी तरह से बर्न नहीं हो जाता। फिर भले आपको सब्जी पकाने के लिए तीस मिनट का समय क्यों ना लगे, इसे आप तब तक के लिए पकाएं।
तो ये सब्ज़ी पकाते हुए मुझे हो चुके हैं करीब 25 मिनट और फिर 25 मिनट के बाद मेरी सब्ज़ी में आप देख सकते हैं पालक से रिलीज हुआ जो पानी है वो काफ़ी हद तक ये बर्न हो चुका है। तो जब पालक आलू की सब्जी में पानी इस तरह से कम हो जाएगा तब फाइनली सब्जी में एक टीस्पून Garam Masala Powder डालकर सब्जी को चम्मच से चलाते हुए पका लें। और मैं आपको बताऊं, इस स्टेज पर मैंने गैस फ्लेम को तेज़ कर दिया है और तेज़ आंच पर मैं सब्जी को बहुत ही हल्के हाथों से लगातार चम्मच से चलाते हुए पका रही हूँ, जब तक कि पालक का पानी पूरी तरह से बर्न नहीं हो जाता और मेरी ये सब्जी बिल्कुल ही ड्राई नहीं हो जाती। Garam Masala Powder मिलाने के बाद सब्जी आप एक बार टेस्ट करना ना भूलें, क्योंकि नमक हमने इसमें ऐड किया था मसाला भूनते वक्त। तो अगर आपको नमक कम लगे तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर मिला लें। ये देखिए, इस तरह से मेरी पालक आलू की सब्जी बिल्कुल ही ड्राई हो गई। अब सब्जी में बिल्कुल भी पानी नहीं है और ऑयल आप देख सकते हैं जो कि सेपरेट हो चुका है। आलू वगैरह भी बहुत ही बढ़िया से गल चुके हैं, पालक जो है बिल्कुल ही अच्छे से पक चुकी है मेरी। तो ये लीजिए, फाइनली मेरी पालक आलू की सब्जी बनकर तैयार है। तो बस अब गैस फ्लेम को बंद कर दें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। मैं आपको बताऊं, मुझे ये पालक आलू की सब्जी दाल चावल और चपाती के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप चाहें तो इसे चपाती के साथ सर्व करें या फिर दाल चावल के साथ सर्व करें, लेकिन जो भी हो ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। सो आई होप फूडीज़ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। So thank you so much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.